पौधे का तो भोजन ही पानी है, क्योंकि पानी में घुल करके ही पोषक तत्व जो हैं वो तने के द्वारा ऊपर उन पत्ती में पहुंचते हैं।
जी जी। मतलब बैगन की जब आप नर्सरी तैयार कर रहे हैं तो भी पानी उसकी प्रॉपर होनी चाहिए, नमी मिट्टी में उसकी होनी चाहिए खेत में, और जब हम बुआई उसको प्लांट करने जा रहे हैं, जब उसकी रोपाई कर रहे हैं, तब भी पानी की पर्याप्त नमी होनी चाहिए।
तब भी हमें पानी की पर्याप्त नमी होनी चाहिए।
नमस्ते, मैं अमृत आप सभी का स्वागत करता हूं Baatein Kheti Ki में। दोस्तों, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अवधेश शुक्ल, जो कि आज हमें बैगन की खेती के बारे में बताएंगे कि बैगन की खेती को लेकर के किस तरह से किसान अपनी तैयारी कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
आपको भी धन्यवाद।
जी आ, हम जानना चाहेंगे सबसे पहले तो ये कि बैगन की खेती के लिए नर्सरी तैयार करना एक बहुत ही अहम पड़ाव होता है, तो नर्सरी तैयार करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ किसानों को क्या करनी चाहिए?
सबसे पहली बात तो यह है कि जो हमारी भूमि है उससे एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर हम जो उसकी नर्सरी की जो बेड बनाएंगे, क्यारी बनाएंगे, वो एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर ऊंची होनी चाहिए और उसकी जो चौड़ाई है वो हर हालत में एक मीटर होनी चाहिए और लंबाई आवश्यकता अनुसार दस मीटर तक हम रख सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
अब जो हमने क्यारियां तैयार की हैं, इनके तैयार करने के बाद फॉर्मल्डिहाइड एक रसायन आता है और उस फॉर्मल्डिहाइड का एक लीटर को पचास लीटर पानी में जो है हम डाइल्यूट कर लेते हैं उसको, और उसके बाद जो है मिट्टी को अच्छी तरीके से खूब भिगो देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इससे भी जो हमारे जो बीमारियां हैं उन बीमारियों से हमको बहुत अधिक मात्रा में छुटकारा मिल जाता है।
अच्छा।
अब जो हमने ये क्यारियां तैयार की हैं, जो एक मीटर हमने चौड़ाई और दस मीटर की जो क्यारी तैयार की हैं, उसमें हम गोबर की खाद सड़ी हुई अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और उनको मिलाने के बाद हम अब ये देख लेते हैं कि इसमें पर्याप्त नमी है या नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यदि पर्याप्त नमी नहीं है तो हमको इसका, इसके लिए फिर उसमें जो है सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है और पर्याप्त नमी होने के बाद ही जो है हम बीज को बोएंगे।
हम्म। अच्छा।
तो एक दशमलव पाँच से दो सेंटीमीटर की गहराई पर जो है हम उसमें बीज डालेंगे पंक्तियों में और उस पंक्ति से पंक्ति की दूरी जो है दस सेंटीमीटर हम रखेंगे।
हम्म। अच्छा।
अब जो हमने उसको डाल दिया है बीज को, तो उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, एक हल्की सी गोबर की खाद जो है खूब भुरभुरी हो और उसको ऊपर से बिछा देते हैं और उसके बाद हम उसको छोड़ देते हैं।
हम्म। हाँ।
आवश्यकता पड़ने पर अगर नमी की कमी हो तो फुवारा, जिसे हजारा भी कहते हैं, उससे उसकी हम सिंचाई करते हैं।
हम्म। अच्छा।
अगर हम ये देखते हैं कि हमारा तापमान ज़्यादा हो रहा है तो इसके ऊपर पुआल वाल डाल करके बिछावन भी डाल देते हैं, जिससे ज़्यादा सूरज की किरणें पड़ के जल्दी जल्दी खेत सूखे नहीं और हजारा से उस पर जो है हम सिंचाई करते रहते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अब इस तरीके से जब हमारा अंकुरण हो जाता है तो उस पुआल को हटा देते हैं और उसके बाद फिर उसकी हम सिंचाई करते रहते हैं। और इस तरीके से सिंचाई करने के बाद हमारा जो है चार या छः सप्ताह में ये नर्सरी जो है हमारी तैयार हो जाती है और उस नर्सरी को फिर हम जो जिस खेत में हमें बैगन लगाना है उस खेत की तैयारी
तैयार। हम्म। उसमें लगा चार से छः हफ्ते इसका टाइम है।
चार से छः हफ़्ते में हमारी रोपाई के लिए जो है पौध तैयार हो जाती है।
अच्छा अच्छा।
मतलब ज़्यादा दिन की जो अगर हम उसको छोड़ देंगे नर्सरी को तो फिर हमारा जब रोपाई करेंगे तो उसमें रोपाई करते समय हमारी जो जड़ें हैं वो ज़्यादा विकसित हो चुकी होती हैं, तो इसलिए उसमें हमारे पौधे के ख़त्म होने का, नष्ट होने का डर रहता है।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो अब हमारे लिए जो है चार छः सप्ताह के बाद, यानी तीस दिन से लेकर के चालीस दिन के बाद अब हमारा जो है नर्सरी तैयार हो गई।
हम्म। उसके बाद रुपाई का काम शुरू हुआ।
अब उसके बाद हम रोपाई का काम करेंगे।
तो रुपाई के लिए जो पहले रुपाई से पहले भी हमें अपने खेत की तैयारी करनी होगी, दूसरे खेत में उसको प्लांट करना होगा उस पौधे को, तो उसको लेकर के हमें तैयारियां कैसे रखनी चाहिए?
देखिए, जब हमारी नर्सरी तैयार हो गई है तो हम नर्सरी से निकाले उस पौधे को। फिर हमको एक प्रिकॉशन और लेना है, एक सावधानी और लेना है कि इस पौधे को वावस्टीन के घोल में एक घंटे तक इसकी जड़ों को डुबो देते हैं, जिससे कोई विषाण और फफूंदी का जो है हमारा जो कुछ भी अगर उसमें थोड़े बहुत भी अंश है उस पौधे में तो वो अंश हमारा जो है खेत में लगाते समय ना आए।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। न हम्म।
अब जब हम रोपाई करते हैं तो रोपाई करते समय हमको ये ध्यान रखना है कि लाइन से लाइन की दूरी जो है वो कम बढ़ने वाला अगर पौधा है तो पचहत्तर सेंटीमीटर, और अगर अधिक बढ़ने वाला पौधा है तो 100 सेंटीमीटर।
हम्म। अच्छा।
और इसी तरीके से अगर कम बढ़ने वाला पौधा है तो पौधे से पौधे की दूरी 50 सेंटीमीटर और ज़्यादा बढ़ने वाला है तो 90 सेंटीमीटर के ऊपर हम रोपाई करते हैं।
करते हैं।
रोपाई करने से पहले ये आवश्यक है कि नत्रजन जो हम दे रहे हैं 150 60 60, तो उसमें नत्रजन की आधी मात्रा को हम रोक लें
हम्म। हम्म। अच्छा।
और एक बटा दो मात्रा नत्रजन और कुल मात्रा फास्फेट और पोटास खेत की तैयारी, रोपाई के लिए जो खेत तैयार कर रहे हैं उसमें पहले से ही डाल दें।
हम्म। अच्छा। उसमें मिला है। हम्म।
एक चीज बहुत ही आवश्यक है जिसको मैं बार बार कहता हूं कि मृदा का उर्वरा स्तर बनाए रखने के लिए गोबर या कंपोस्ट की खाद देना भी बहुत आवश्यक है।
हम्म।
निरंतर उर्वरकों का अधिक प्रयोग ही करते रहना कोई बहुत बुद्धिमानी नहीं है। तो ऐसी दशा में 250 क्विंटल से 300 क्विंटल पर हेक्टर गोबर की खाद भूमि की तैयारी के समय पहले से ही डाल देना चाहिए।
जी। हम्म। दे देनी चाहिए। हम्म।
तो रोपाई के तुरंत बाद हम इसमें पहले जो है हजारे से इसकी सिंचाई करते हैं ताकि पौधा जो है हमारी उसकी जड़ें जो हैं मिट्टी में अच्छी तरीके से जम जाएं।
हम्म। सिंचाई करनी। जी। हम्म। अच्छा। तो जैसा कि किसान मित्रों आप देख सुने और देखे कि डॉक्टर साहब ने जो बातें बताई वो कितनी लाभदायक हो सकती है। यानी कि कुल मिला के इसमें देख रहा हूँ कि पौधों की जो नमी है वो काफ़ी मायने रख रही है, उनके मिट्टी की जो नमी है पौधों में बनाए रखने के लिए वो हम्म।
बस नमी नमी जो है वो बहुत ही आवश्यक चीज़ है। क्यों कि हमारे शरीर में जब पानी कमी हो जाती है तो हमको भी व्याकुलता होती है।
जी जी।
पौधा भी मनुष्य की तरह ही प्राणी है।
तो दोस्तों आपने देखा कि डॉक्टर साहब ने जो बातें बताई वो वाकई में आपके पौधे के लिए ज़रूरी है, सिंचाई और खेतों की नमी। तो अपने खेतों में नमी बनाए रखें। जब से आप बैगन की जो है नर्सरी तैयार कर रहे हैं वहाँ से लेकर के और जब रोपाई करने जा रहे हैं बैगन के अपने खेत में तब तक अगर पर्याप्त नमी रहती है तो ये बैगन की फसल के लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। फिलहाल अभी लेते हैं एक ब्रेक, ब्रेक के बाद लौटते हैं तो अपनी बातचीत जारी रखते हैं।
बैगन के तुड़ाई का समय जब आता है उस समय पर जाकर के हमको आठ से लेकर के दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए। नाइट्रोजन का काम होता है पौधे की वेजिटेटिव वनस्पति भाग को बढ़ाना, और फास्फेट जो है फल की को बढ़ाता है, उसके आकार को बढ़ाता है, पौधे के तने को मजबूत करता है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। दोस्तों ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। चलिए अपनी बातचीत हम आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब, एक जब हम अपने बैगन का जो प्लांट है, पौधा है, वो खेतों में जब हमने उसकी रोपाई कर दी, उसके बाद के चरण शुरू हो जाते हैं जिसमें हमें प्रॉपर सिंचाई करनी होती है। माना कि हम तो शुरू से नमी बनाए रख रहे हैं अपने खेतों की, लेकिन एक प्रॉपर चैनल के थ्रू सिंचाई, उसके टेन्योर होगा कि इतने समय में इतने सिंचाई करें। अब खाद डालने का टाइम आ गया है तो कौन-कौन सी खाद जो है उसमें डालें हम, तो ये इन, इन सब चीज़ों के बारे में बताएं।
देखिए, बैगन चूंकि हम इसकी नर्सरी नवंबर में डालते हैं, दिसंबर जनवरी में इसकी रोपाई करते हैं, और जब ये साठ पैंसठ दिन के बाद जब हमारे तुड़ाई का समय आता है उस समय तक मौसम में काफ़ी परिवर्तन होते चले जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसी अवस्था में जो प्रारंभिक अवस्था है उसमें हम 10 से 15 दिन के अंतराल पर सिंचाई करते हैं।
करते हैं। अच्छा।
लेकिन जैसे जैसे मौसम बदलता चला जाता है और बैगन के तुड़ाई का समय जब आता है, उस समय पर जाकर के हमको आठ से लेकर के दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए।
आठ से दस दिन का अंतराल हो सिंचाई को लेकर।
अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए।
जी जी।
अब बात आती है उर्वरक की, कि जैसा मैंने बताया कि एक बटा दो आपने नत्रजन की मात्रा पहले ही रोक रखी है, तो वो क्यों रोक रखी है?
हाँ। हम्म। हम्म।
तो जब हम बैगन में पहली सिंचाई करते हैं तो पहली सिंचाई करने से पहले ये आवश्यक है कि हम खरपतवारों को नष्ट करें।
हम्म। जी। हम्म।
और हल्की सी इसी तरीके से जब हम उनको निकालते हैं जड़ से तो हमारी गुड़ाई भी हो जाती है।
हम्म।
तो जब हम गुड़ाई कर देते हैं तो हम एक तो फ़ायदा ये होता है कि जो अनावश्यक पोषक तत्व खरपतवार ले रहे थे, वो उन पोषक तत्वों का हमारी जो है बचत हो जाती है।
वो गायब हो गए। हम्म।
नंबर ये कि जल धारण क्षमता मिट्टी की जो है बहुत अच्छी हो जाती है और तीसरे वायु संचार उसमें बहुत अच्छा होता है ताकि पौधे की जो है उत्तम वृद्धि होती है।
हम्म। अच्छा।
जो नाइट्रोजन की हमने मात्रा रोक रखी थी आधी, उसकी आधी मात्रा को हम टॉप ड्रेसिंग कर देंगे।
हम्म। अच्छा।
और टॉप ड्रेसिंग कर देंगे तो टॉप ड्रेसिंग हम अगर करते हैं तो उसके बाद भी सिंचाई कर सकते हैं।
हम्म।
और अगर हमारी बलुअर दोमट जमीन है या बलुअर जमीन है तो ऐसी दशा में हमको ये आवश्यक है कि हम सिंचाई करने के बाद ही जो है टॉप ड्रेसिंग करें, ताकि हमारा जो हमने यूरिया को लिया है तो यूरिया बहुत जल्दी ही जो है पौधे के लिए जो है उपलब्ध हो जाती है, अवेलेबल फार्म में आप पहुंच जाती है, तो पौधा उतनी तेजी से ले नहीं पाता जितनी तेजी से वो उपलब्ध होती है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। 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 एक मानक के हिसाब से कि कितना मानक हो जिससे वो अपने उर्वरकों का इस्तेमाल खेतों में करते रहें वो।
देखिए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पाँच बीघा का एक एकड़ होता है और 2.5 यानी 2.5 एकड़ का जो है वो हमारा एक हेक्टर होता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो उसी हिसाब से जो है हम अपना मानक निर्धारित कर लेते हैं और उसी हिसाब से जो है हम उसकी बीज की मात्रा, हम उर्वरकों की मात्रा और सभी मात्राओं का निर्धारण कर लेते, करना शुरू कर देते हैं।
हम्म। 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 उसके उसमें करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, इसमें इस दौरान जो है अगर देखा जाए तो बाकी डीएपी का इस्तेमाल पूरी तरह से किया जा सकता है या उसको रोक सिर्फ यूरिया से ही काम चल जाए?
देखिए, ऐसा नहीं है, आप उर्वरकों का देखना यह है कि नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास की हम बात करते हैं।
हम्म।
यहाँ पर यह समझने बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया और बहुत समझने वाली बात है कि हम ये कहते हैं कि 150 किलो नाइट्रोजन तो हम चाहे एनपीके चाहे डीएपी, कोई भी फर्टिलाइजर ले सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब हमको देखना क्या है कि हमने यूरिया लिया तो 46 परसेंट नाइट्रोजन, यानी 100 किलो जब हमने यूरिया ली है तो हमको 46 प्रतिशत ही जो है वो नाइट्रोजन मिला।
हम्म। हाँ। नाइट्रोजन।
इसी तरीके से जब हम डीएपी लेते हैं तो डीएपी में क्या है, डीएपी में फास्फेट जो है बहुत ज़्यादा होता है, और जब एनपीके लेंगे तो बारह बत्तीस सोलह यानी बारह जो है सौ हमने किलो जो
अच्छा। हम्म। हम्म।
मिक्सचर लिया है एनपीके का मिक्सचर, तो बारह किलो हमको जो है नाइट्रोजन मिली, बत्तीस किलो फास्फेट मिला, सोलह किलो। तो इस इस तरीके से हम गणित लगा करके कि कितना हम एनपीके लें तो उसमें कितना हमको नाइट्रोजन मिलेगा, उसी हिसाब से उसकी मात्रा का निर्धारण करते हैं।
हम्म। हम्म।
अब जैसे सिंगल सुपर फास्फेट को हम कहते हैं कि सिंगल सुपर फास्फेट आप इस्तेमाल करिए तो उसमें 16 परसेंट ही फास्फेट होता है, यानी 100 किलो में केवल 16 किलो फास्फेट मिला।
अच्छा। अच्छा।
और जब हम कहते हैं कि डबल सुपर फास्फेट को लीजिए तो हम कहते हैं बत्तीस, हमको बत्तीस मिल गया। तो उसका बात ये नहीं है, बात यह है कि निर्धारण करना है हमको कि हमको कौन सा उर्वरक लिया गया है और उसका जो पोषक तत्व नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास की मात्रा देने के लिए हमें कितना उसको क्वांटिटी में किलो में लेना है, बस।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये पौधे का सिम्पटम कैसे पहचानेगा किसान कि हाँ अब इसको ज़रूरत है इस चीज़ की, इस खाद की, चाहे इस पानी की?
देखिए, नाइट्रोजन का काम होता है पौधे की वेजिटेटिव वनस्पति भाग को बढ़ाना, और फास्फेट जो है वो जो है वो फल को जो है फल की को बढ़ाता है, उसके आकार को बढ़ाता है, पौधे के तने को मजबूत करता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और पोटास जो होता है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, जो भोजन बनाने की क्रिया होती है, उसमें मदद करती है और फलों में चमकीलापन जो होता है, उसका ब्राइटनेस जो होती है, उसको लाती है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो अगर हम देखते हैं कि पौधा हमारा बढ़ तो रहा है लेकिन तना बड़ा कमजोर है, गिरने वाली स्थिति में आ रहा, तो हमको तुरंत ये लक्षण महसूस होते हैं कि हमारे में फास्फेट की कमी है।
हम्म। जी। जी।
अच्छा, और पौधा हमारा जितनी प्रजाति के अनुसार बता दिया जाता है कि ये पौधा इतने बढ़ने वाला है, इतना बढ़ने वाला, उसके हिसाब से वो नहीं बढ़ता है, तो हम समझ लेते हैं कि नाइट्रोजन की हमारे में कमी है जिसकी बहुत बढ़वार कम हो रही है।
हम्म। दोस्तों अभी हम एक ब्रेक लेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो बैगन की खेती में जो रोग लगते हैं उनकी रोकथाम के लिए क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं उसके बारे में हम डॉक्टर साहब से चर्चा करेंगे।
जब फफूंदी ज़्यादा प्रभाव अपना डालेगी या विषाणु ज़्यादा अपना रोग जब कपर डालते हैं, तब ये बीमारी अपने आप जो है पेड़ पर अपने प्रलक्षित होने लगती है।
हम्म। अच्छा, अच्छा। हम्म। अगर किसी किसान मित्र के फसल में एक लग ही चुका है ये रोग, तो उस समय इसके छुटकारा पाने का कोई तरीका है?
जी।
बैगन की फसल जो है, मान लीजिए लोग जो खेती कर रहे हैं, वो कितने दिन में तैयार हो जाती है और कब किसानों को उसकी तुड़ाई शुरू कर देनी चाहिए?
दोस्तों, ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। डॉक्टर साहब, बैगन की खेती में भी कई तरह के रोग लग जाते हैं। पहले तो जानना चाहता हूं कि कौन से रोग लगते हैं और उनके लक्षण क्या-क्या हैं। साथ ही ये भी जानना चाहूँगा कि उनकी रोकथाम के लिए किसान क्या-क्या कर सकता है।
देखिए, बैगन में जो सबसे ज़्यादा भयानक रोग है वो है फैमोप्सिस अंगमारी, और ये जो है बीमारी फेमोमिक फेमोक्सिस बैंक्सिस एक जो है फफूंदी है।
हम्म। हाँ,
इस फफूंदी से ये रोग जो है पौधे में पहुंचता है।
नाम तो थोड़ा बड़ा टेढ़ा है, लेकिन किसानों कैसे पहचान सकते हैं कि फफूंदी लग गई चाहे ये लग गए?
हाँ मत, हाँ मतलब देखिए ऐसा है कि हमको ज़्यादा नाम पर नहीं जाना है, ये तो वैज्ञानिक बात है।
हाँ। जी।
हमको जाना जानना जो है वो ये है कि हमारा रोग की हमारी पहचान क्या है।
जी जी। पहचान क्या है? जी।
सीधी सी बात यह है। तो इस पर जो है पत्तियों पर गोल और नियमित भूरे रंग के जो है इसमें जो है धब्बे पड़ते हैं। पहले सबसे पहले धब्बे पड़े, और उन धब्बों में सबसे बड़ी बात यह है कि जो बीच का भाग जो होता है वो हरा हो जाता है।
अच्छा। हम्म।
उपचार जब इसका हम बात करते हैं तो पहले तो यही है कि हमने बीज उपचार कर लिया है और जो भूमि उपचार कर लिया है।
हम्म।
अब उसके बाद भी अगर हमारा बीज उपचार और भूमि उपचार के बाद भी अगर ये बीमारी लग रही है तो हमको जो है ब्लाइटॉक्स 50 एक दवा रसायन है जिसका 2.5 ग्राम हम जो है प्रति लीटर पानी, 2.5 ग्राम हमने लिया और एक लीटर पानी लेकर के इसको घोल लिया, और घोलने के बाद हम जो है इसको छिड़कते हैं।
लग गई, हाँ हाँ। हम्म। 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 अच्छा।
तो अब जैसे अगर मान लिया हमारे एक हेक्टर में है तो एक हेक्टर में है तो जो हम ग्राम है उसको केजी में बदल देंगे, तो हम कहेंगे 2.5 किलो और मात्रा बढ़ा देंगे 1000 लीटर पानी, और उसके बाद जो है हम फ्लैट नोजिल से मशीन से छिड़क देंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो इस तरीके से इस बीमारी से हम हम जो है उपचार कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
और ये बीमारी अगर कुछ ज़्यादा ही जोर पकड़ रही है तो 8-10 दिन के अंतराल पर 2 या 3 छिड़काव अवश्य करना चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर हमको किसी माने में अगर हमको ये दवा नहीं मिलती है तो एक दूसरी दवा और है मैंगोजेब।
हम्म। हम्म।
ये मैंगोजेब की भी मात्रा यही है, इतनी क्वांटिटी में इतने ही पानी में मिला करके अगर हम इसको छिड़केंगे तो बिल्कुल जो पहली दवा हमने बताई है उसी तरीके से दूसरी दवा भी उतना ही फायदा करती है।
अच्छा। हम्म हम्म।
उसके बाद दूसरा जो बीमारी आती है वो है जीवाणु उखटा।
अच्छा।
उखटा का मतलब उखड़ जाना बिल्कुल।
अच्छा।
हाँ, तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले ये जीवाणु जनित रोग है और नीचे की पत्ती जो है से प्रारंभ होता है।
हम्म।
अच्छा।
पत्तियां जो नीचे की पत्तियां हैं उनसे ये रोग प्रारंभ होता है और इस काटने पर जब तना को हम काटेंगे तो भूरा जमा हुआ पदार्थ इसमें तने में निकलेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, इसकी अवधि कब होती है जब ये बीमारी आती है?
हाँ, देखिए, पौधा जब हमारा पूर्ण तरीके से विकसित होने लगता है उस समय जो है ये दोनों बीमारियां किसी समय भी फल तोड़ने के टाइम तक भी किसी समय आ सकती है ये।
हाँ। हम्म हम्म। उसमें अटैक कर सकते हैं।
तो हाँ, किसी समय भी ये बीमारी जो है अटैक कर सकती है।
हम्म।
और वैसे तो ये बीमारी नर्सरी से लेकर के और किसी समय भी जब फफूंदी ज़्यादा प्रभाव अपना डालेगी या विषाणु ज़्यादा अपना रोग जब पर डालते हैं तब ये बीमारी अपने आप जो है पेड़ पर अपने प्रलक्षित होने लगती है।
आ सकते हैं। हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म।
तो इसके लिए जो है सबसे ज़रूरी जो है कि उकटा रोग जो अगर लग हमारे क्षेत्र में लगता है तो अपने क्षेत्र के लिए पंत सम्राट, ऋतुराज और पूसा पर्पल, इन्हीं जातियों का चयन करें।
हम्म। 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 अच्छा, ये तो मान लीजिए प्रिकॉशनरी हम चीज़ों पे बात कर रहे थे।
जी।
अगर किसी किसान मित्र के फसल में एक लग ही चुका है ये रोग, तो उस समय इसके छुटकारा पाने का कोई तरीका है?
जी, देखिए, उसके लिए फिर वही बात है कि हम मैंगोजेब जो है दो दशमलव पाँच ले, लीटर लेकर के एक हज़ार लीटर पानी में घोलें और घोलने के बाद फिर जो है उसका हम छिड़काव करें तो उस, उससे हम मुक्ति पा सकते हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
एक कीट और है रोग के अलावा कीट, कीटो कीट है वो बहुत ही खतरनाक है और बैगन को जो है कहते हैं काना हो गया बैगन, तो हाँ।
जैसे कि हाँ जी, कीटों का ही। हाँ। हाँ, कभी कभी क्या होता है कि बैगन से भी जो है जो जब काटने के लिए सब्जी काटने के लिए जाते हैं तो बैगन कीड़े कीड़े निकलती है।
हाँ। उसमें बैगन में वो सूड़ी निकलती है।
हाँ।
हाँ, तो ये ये जो है ये तना और फल छेदक दोनों ही है।
हाँ।
जब पौधा अपनी तरुणावस्था पर होता है, विकास हो रहा होता है, उसका जवानी पर होता है, तब ये तना भी मुलायम होता है, तो ये तने को भी में छेद कर देता है।
हम्म। हम्म।
तो जब ये तने में छेद करके खाने लगता है तो ऊपर का भाग धीरे धीरे मुरझा करके गिरने लगता है और पौधा धीरे धीरे नष्ट होने लगता है।
गिरने लगा। हम्म।
जब पौधा प्रौढ़ावस्था में आ जाता है और जब इसमें फल आने शुरू हो जाते हैं तब ये फलों पर अपना जो है अटैक करता है।
हम्म।
तो करता क्या है, ये सूंडियाँ जो है उसमें तने में या फल में घुस करके और भीतर भाग जो है खाती हैं, जिससे पौधे का जो है अग्रभाग और तना सूख जाता है।
अच्छा।
तो इसके लिए रसायन के अलावा एक हमारे पास और दवा है, क्योंकि अब फल है और अगर उस पर हम कोई रसायन न छिड़कें और उससे कोई दूसरी चीज़ ऐसी जो जिसका हमारे शरीर पर प्रभाव ना हो, ऐसी चीज़ को इस्तेमाल करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम नीमगिरी यानी जिसे कहते हैं निमौली, निमौली जो है 40 ग्राम निमौली को पीस लें।
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा।
और चार एक लीटर पानी में जो है इसको घोल लें और दस दिन के अंतराल पर इसको जो है अगर हम छिड़कते रहें तो हमें किसी भी रसायन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हमारे शरीर पर भी कोई इसका, उस बैगन के खाने का कोई भी पेस्टिसाइड का प्रभाव नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हानिकारक नहीं पड़ेगा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि बैगन की फसल जो है, मान लीजिए लोग जो खेती कर रहे हैं, वो कितने दिन में तैयार हो जाती है और कब किसानों को उसकी तुड़ाई शुरू कर देनी चाहिए?
देखिए, इस, एक तो सबसे बड़ी बात है कि बैगन को मुलायम अवस्था में ही तोड़ लें, हाँ, ज़्यादा बीज उसमें नहीं पड़ने दें।
अच्छा। हम्म।
दूसरे ये कि साठ पैंसठ दिन के बाद जो है बैगन जो है हमारा तोड़ने के काबिल पौधा हो जाता है और उसको चार पाँच दिन के अंतराल पर जो है हम बैगन को तोड़ते रहते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और इस तरीके से इसकी जो उपज है वो अच्छी जातियों से 300 क्विंटल से लेकर 350 क्विंटल पर हेक्टेयर तक हमको उपज प्राप्त हो जाती है।
हम्म। अच्छा। अच्छा। तो दोस्तों देखा आपने कि डॉक्टर शुक्ल ने हमें कितनी अच्छी जानकारी दी, इसके मार्फत आप अपनी खेतों में फसल को बढ़ा सकते हैं। शुक्ल जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अब वक्त हो चला आपसे विदा लेने का, लेकिन आपसे गुजारिश है कि हमारे टीवी स्क्रीन पर दिए पते पर आप अपना सुझाव हमें दे सकते हैं।
हमारा पता है 302 A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य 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 और चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Greentv देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।
आपसे होगी हमारी फिर मुलाकात, तब तक के लिए नमस्ते।